हाल ही में एक माह पूर्व पवनी से सावर तक 18 किलोमीटर सड़क का लोक निर्माण विभाग के माध्यम से जीर्णोद्धार कराया गया था। इससे क्षेत्र में लोगों की उम्मीदें जगी थी कि पक्की सड़क सुचारू हो जाएगी। बीच बीच में बिना लाइन पक्की किए सड़क का जीर्णोद्धार अधर में लटका हुआ है, तो इससे सड़क पर यात्रा करते समय यह देखा जाता है कि नागरिक थके हुए हो रहे हैं। रेवनी और भोजापुर के बीच रास्ता अधूरा है। गुड़ेगांव के बाद भी एक किलोमीटर का टुकड़ा अधूरा है। इसी तरह सावरला से भंडारा बॉर्डर दो किलोमीटर सड़क भी अधूरी है। इसीलिए पवनी से सावर तक इस सड़क पर आने जाने में नागरिकों को काफी परेशानियों का सामना करना पड़ता है। जिस सड़क से यह सड़क बनी है उसके किनारे मुहासे नहीं भरे हैं। ऐसे में अगर कोई बड़ा वाहन सड़क पर आ जाता है तो छोटे वाहन चालकों को अपने वाहन को सड़क के नीचे ले जाना मुश्किल हो गया है। सड़क का किनारा गहरा होने के कारण नीचे उतरते समय वाहन के फिसलने का खतरा बना रहता है। इसीलिए क्षेत्र के नागरिकों की मांग है कि पिंपल से होने वाले हादसों से बचे। इसी तरह क्षेत्र के लोगों की मांग है कि जिस सड़क पर सड़क अधूरी है उसे तत्काल पूरा किया जाए और क्षेत्र के लोगों को उनकी परेशानी से निजात दिलाई जाए। BCN news के लिए पौनी से राजेश एलसेटीवार की रिपोर्ट।